देश दुनिया में मंचित होने वाले बड़े महानाट्य की श्रृंखला कोई लंबी नहीं है। इस फहरिस्त में महानाट्य mahankal gatha भी वरीयता क्रम में है। इस महानाट्य की शुरुआत बाबा महाकाल की नगरी उज्जैन से हुई है, लेकिन जल्द ही नाट्य के मंचन की व्यापकता देश दुनिया में दिखाई देगी। ये कहना है सैकड़ों कलाकारों के साथ इस महानाट्य को सफलतापूर्वक मंचित करवाने वाले महानाट्य के निर्देशक, समन्वयक और रंगकर्मी जगरूप सिंह चौहान का। बेहद मजे हुए रंगकर्मी जगरूप सिंह से चर्चा की डीजियाना न्यूज संवाददाता बालकृष्ण मुले ने।
सम्राट विक्रमादित्य और अब mahankal gatha, दोनों ही महान नाट्य का संचालन करने वाले, निर्देशन करने वाले dr jagatrup singh चौहान हमारे साथ हैं और लगातार पिछले तीन दिनों से mahankal gatha की प्रस्तुति कर रहे हैं, जिसे हजारों हजार इंदौर के जो दर्शक हैं देख रहे हैं, अनुभूति कर रहे हैं। महाशिवरात्रि का पर्व है और कहीं ना कहीं महाकाल की बात हर जगह हो रही है, आराधना हर जगह हो रही है। जगराज जी, आपका स्वागत है। आपका कृतित्व देखकर कहीं ना कहीं माँ अहिल्या की नगरी भी काफ़ी प्रसन्न नजर आ रही है। किस तरह लेते हैं इस महानाट्य को? काफ़ी आप शुरुआत से थिएटर से जुड़े रहो, आपने एक बड़ा कुनबा भी जोड़ा है थिएटर का, जो कि इस महानाट्य को प्रस्तुत कर रहा है। क्या कहना चाहेंगे पहली प्रतिक्रिया के रूप में?
एक तो बड़े सौभाग्य की बात है कि देवी अहिल्याबाई जो स्वयं बड़ी शिव भक्त हैं, उनकी नगरी में आकर शिव कथा का मंचन करना ये अपने आप में एक बड़ी अलग अनुभूति है। उज्जैन में रंगकर्म की काफ़ी पुरानी परंपरा रही है और काफ़ी रिच थिएटर होता है उज्जैन में, और वहीं से एक जो लाइट एंड साउंड का कॉन्सेप्ट है वो एक ब्रॉड रूप में निकला, जो भारत का दूसरा सबसे बड़ा महानाट्य है सम्राट विक्रमादित्य, ये वहीं से हुआ। हमारे मित्र हैं संजीव मालवीय जी, इन्होंने निर्देशन किया और मैंने उसमें सम्राट विक्रमादित्य की मुख्य भूमिका की थी। और उसके बाद में हमारे भाई कपिल जी को जब प्रेरणा हुई कि महाकाल पे कुछ बनाना है, तो उन्होंने जो हमारे सानिध्य में रहे, जो हमारे संरक्षक भी हैं श्री मोहन जी यादव और कैलाश विजयवर्गीय जी, उन लोगों से चर्चा की कि ये मैं कुछ करना चाहता हूँ। तो फिर उन्हीं के सहयोग से हमने एक अच्छे बड़े स्तर पर इस नाटक को प्रस्तुत कर पाए, और जिसमें हमने शिव जी के इस प्राकट्य से लेकर उनके विवाह और इसमें बहुत सारी उपकथाएं हैं। यहाँ पर मैं थोड़ा इसको छोटा करके दिखा रहे हैं, सिर्फ हमने लोगों ने शिव विवाह तक इसको लिया है और उसके पश्चात महाकाल का प्राकट्य और भस्मारती, उनकी सवारी, तीन चीज़ें ली हैं। बाकी ये इतना ब्रॉड विषय हम लोगों ने जो पूरा बना रखा है कि हम इसे तीन दिवस तक इसका मंचन अलग-अलग कथाओं में कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हमने सिर्फ छोटा सा एक विषय लिया क्योंकि ये शिवरात्रि के उपलक्ष्य में हो रहा है और शिवरात्रि यानी कि शिव विवाह पर वो उसकी पूर्णाहुति हो जाती है, तो हमने प्रमुख कथा के रूप में यहाँ पर मंचन में इस विषय को चुना और इसको हमने लिया और यहाँ की जनता ने हमें प्रसाद स्वरूप में बहुत आशीर्वाद दिया है।
बिल्कुल सही कहा है कि मंगल प्रसंग पर ये आयोजन हो रहा है और कहीं ना कहीं ये पूछना चाहेंगे कि आखिर इसकी प्रेरणा आपको कहाँ से मिली, क्योंकि आप थिएटर से तो जुड़े रहे, लेकिन एक इतनी व्यापक स्तर पर इतनी बड़ी टीम को लाना, उनसे मंचन कराना, थीम को सेट करना, हालांकि आप सम्राट विक्रमादित्य पहले करते थे, अब महाकाल लोक के चलते कहीं नहीं mahankal gatha का भी काफ़ी ब्रांडिंग हो चुकी है, एकदम अट्रैक्ट करता है ये नाम महाकाल लोक, mahankal gatha, लगातार हो रही प्रस्तुतियाँ, इसकी प्रेरणा आपको कहाँ से मिली? वो कौन शख्स हुआ करते थे जो इतना भव्य मंच सजाते थे और इतनी बड़ी संख्या में थिएटर के कलाकारों को मंच पे उतार कर अपनी प्रस्तुति कराते थे?
देखिए, मूल रूप से तो एक बड़े थिएटर का कॉन्सेप्ट आया था जो हम लोगों ने देखा है, आया है यहाँ पर, वो था जानता राजा। वो इंडिया का आज भी सबसे लार्जेस्ट प्ले है। उसको देखने के बाद हमारे आदरणीय अब तो मुख्यमंत्री जी हैं श्री मोहन जी यादव, उन्होंने ये प्रेरणा ली कि क्यों ना जब एक शिवाजी पे बना है तो सम्राट विक्रमादित्य पे ऐसा कुछ किया जाए। तो उन्हीं की प्रेरणा से सेकंड लार्जेस्ट इन इंडिया का जो प्ले था वो था सम्राट विक्रमादित्य। तो ये प्रेरणा आदरणीय मोहन जी भाई की थी। इतने स्तर पर हम लोगों ने कभी बड़ा प्ले किया नहीं था, ये भरोसा उन्होंने हमसे दिया। वे स्वयं भी हमारे उस मंचन में सम्मिलित हुए, उन्होंने स्वयं भी भूमिका की और उन्हीं की फिर वापस प्रेरणा से जब ये mahankal gatha का जो कपिल भाई का स्वप्न था वो साकार फिर मोहन जी के सहयोग से हुआ, कैलाश जी के सहयोग से हुआ। तो उन्हीं की प्रेरणा है कि हम इतने ब्रॉड स्केल पे सोच रहे हैं। अदरवाइज जो थिएटर होता है वो 300-400 लोगों के लिए होता है, लेकिन 10-15 हज़ार ऑडियंस तक पहुंच जाए, ये विचार आदरणीय मोहन जी भाई का था।
mahankal gatha की बात की जाए तो कितने इसमें कलाकार हिस्सा ले रहे हैं, कितना थिएटर के कलाकार इसमें भूमिका में होते हैं अलग अलग, और किस तरह से तामझाम पूरा सजाना पड़ता है, क्योंकि इसमें तो भगवान शिव की बारात भी निकालनी होती है और उसमें तो ढोल नगाड़े सहित अखाड़े भी होते हैं। कितना मैनेजमेंट जमाना पड़ता है आप जैसे वरिष्ठ व्यक्ति को?
ये काफ़ी ब्रॉड विषय। शिव यानी कि जहाँ से सृष्टि शुरू हुई और शिव यानी प्रलय से जिनसे सृष्टि समाप्त हुई, इतनी बड़ी विभूति को एक मंच पर ला देना तो असंभव कार्य है। हम किंचित भर कुछ कार्य कर पाते तो उसके पीछे मैं अपने मित्रों को भी बोलता हूँ कि रंगकर्मी वो व्यक्ति होता है जिसे ये कहने का गौरव हासिल है कि वो नटराज का अंश है। तो ये नटराज की एक प्रेरणा होती है कि हम इसको कर पाते हैं मंच पर। लगभग डेढ़ सौ के आसपास आर्टिस्ट इसके अंदर सम्मिलित हैं, जिसमें दक्ष का यज्ञ है, शिव का विवाह है, ये सारी घटनाएं हैं जिसमें शिवगण भी हैं, देवगण भी हैं। काफ़ी मात्रा में उसमें काफ़ी लोग लगते हैं, पर हम काफ़ी समेट के कर रहे हैं तो भी डेढ़ सौ, बाकी तो उसमें अगर डेढ़ हज़ार व्यक्ति को हम सम्मिलित करें तो भी कम है, क्योंकि शिव अनंत है, उनकी लीला अनंत है।
क्या बात है। वाकई जगरूप जी, आपने जो शुरुआत की थी सत्रह सालों में व्यापक रूप ले रही है, उज्जैन से स्टार्ट हुआ ये कारवां जो है अब इंदौर पहुंच गया और मुझे लगता है प्रदेश के विभिन्न जिलों में भी mahankal gatha आप देखने को मिल सकती है। देशव्यापी भी इस कार्यक्रम को चलाया जा सकता है। वाकई प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव जी आपके साथ हैं, ऐसे में आपको कितनी उम्मीद है कि इस इस कथा को आप, इस महाकथा को, महाकाव्य को कितनी व्यापकता दे पाएंगे? क्या देश दुनिया में भी mahankal gatha गाई जाएगी आपके माध्यम से?
जी, हम लोगों का मूल उद्देश्य ये था, जब हम रंगकर्म करते थे तो पहला प्रश्न आता था कि मैं अगर थिएटर कर रहा हूँ तो मैं समाज को क्या दे रहा हूँ, हम लोग क्या कंट्रीब्यूट कर रहे हैं।
तो कहीं ना कहीं ऐसा लगा था कि हम लोग अपनी संस्कृति, अपना संस्कार, अपनी स्टोरी ये ढंग से बता नहीं पा रहे हैं। तो वो माध्यम हमें मिला कि क्यों ना माइथोलॉजिकल चीज़ों को ब्रॉड स्केल पे करें ताकि हमारे जो बच्चे हैं, हमारे जो युवा हैं, वो सब इससे जुड़े और एक संस्कृति को समझे। उसी श्रेणी में हमने बहुत सारी चीज़ें की, हमने रामलीला की भी एक श्रृंखला बनाई है, कृष्ण पर हम लोगों ने तैयार किया हुआ है। तो हम सारे माइथोलॉजिकल चीज़ों को लेकर चले हैं। और महाकाल जी का भी जो महाकाल जो लोक बना है, उसके बाद में इसको कथा को पूरे देश भर में करने का प्रसंग बनता है। और सभी आदरणीय व्यक्ति, चाहे कैलाश जी हों, चाहे मोहन जी भाई और बाकी लोग भी जो हैं, उन सभी का सहयोग से बाहर कर सकते हैं। हमारा काम तो तैयार करना है, इसकी प्रस्तुति निश्चित रूप से व्यापक रूप से सभी जगह देखने को मिलेगी।
क्या बात है, वाकई एक सकारात्मक आश्वासन है कि mahankal gatha की प्रस्तुति देश दुनिया में भी व्यापक रूप से देखने को मिलेगी। जगरूप सिंह जी चौहान काफ़ी असाधारण व्यक्तित्व के धनी हैं, बड़ा काम कर रहे हैं, लेकिन बहुत किंचित आग्रह पर वह चर्चा के लिए तैयार हो जाते हैं और यही उनको बड़ा बनाते हैं। कैमरा पर्सन सौरभ पवार के साथ मैं बालकृष्ण मुले, डीजियाना न्यूज़, इंदौर।